हेलो फ्रेंड्स, मैं Advocate Sandeep Verma फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल कोर्ट मैरिज इंडिया में। दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वो आपको बताएगा कि आप अगर कोर्ट मैरिज का प्लान कर रहे हैं और आप अपने घर से निकल रहे हैं कोर्ट मैरिज के लिए, तो वो निकलने का दिन आपने कौन सा चूज करना है। क्योंकि कई बार हमारे क्लाइंट्स बाहर से आ जाते हैं, बाहर इन the sense Delhi से बाहर से, जैसे कि राजस्थान से, केरला से, बॉम्बे से, काफ़ी दूर दूर से, गुजरात से, और कोर्ट मैरिज नहीं हो पाती उनकी। क्यों ऐसा? इसलिए दोस्तों क्योंकि वो घर से निकलते हैं जब, तो वो दिन गलत चूज़ कर लेते हैं। गलत इन the sense कि वो अपने घर से फ्राइडे की नाइट को निकल जाते हैं। अब फ्राइडे की नाइट को अगर आप अपने वहाँ से निकले हो, यहाँ आने में अगला दिन लग जाता है मॉर्निंग, जो कि सैटरडे हो जाता है, और सैटरडे और संडे दोस्तों कोर्ट बंद होता है। तो अगले दो दिन हम आपको कोर्ट मैरिज नहीं करा के दे सकते। और इन दो दिनों में एक परसेंट को अगर लड़की की फैमिली वालों ने कोई कंप्लेंट कर दी अपने नियरेस्ट थाने में लड़की की मिसिंग की या किसी भी तरह की, तो आप लोगों को दिक्कत हो जाती है। क्यों? क्योंकि आपके हाथ में कोई मैरिज का सर्टिफिकेट नहीं होता उस टाइम तक। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब ये है कि आप जब भी अपना कोर्ट मैरिज का दिन चूज़ करें, अगर आप दिल्ली से बाहर से आ रहे हैं जहां पर कि पूरी ओवरनाइट जर्नी लगती है दिल्ली पहुंचने में, तो दोस्तों वो दिन वर्किंग होना चाहिए। वर्किंग इन the sense आप मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे को ही निकलने का चूज करें, जिससे कि अगला दिन जो हो वो वर्किंग हो और हम आपको सेम डे दो घंटे में कोर्ट मैरिज करा के सर्टिफिकेट दे दें, जिसकी कॉपी आप अपने एरिया के पुलिस स्टेशन में प्रोड्यूस कर सकें और आपके खिलाफ कोई कार्रवाई इनिशिएट ना हो सके किसी के भी थ्रू, चाहे वो फैमिली हो लड़की वालों की या कोई भी इंसान हो। उस कंसर्न पुलिस स्टेशन की नॉलेज में आ जाना चाहिए कि आप दोनों हस्बैंड वाइफ बन चुके हैं, आप दोनों बालिग हैं। हम ये रिपोर्ट भिजवा देते हैं आपके मैरिज सर्टिफिकेट के साथ प्लस आपके एज प्रूफ के साथ that you both are major and this certificate is a valid marriage and you people are husband and wife now. तो आपके खिलाफ कोई किसी तरह की मिसिंग, किडनैपिंग या अबडक्शन का इस तरह से केस ना हो कि लड़की गुमशुदा है या लड़की का किडनैप हो गया है, क्योंकि इन दोनों की शादी हो गई है और ये रहा इनका प्रूफ। तो पुलिस वाले भी जो होते हैं आपके एरिया के, वो इस तरह की कोई कंप्लेंट आपके खिलाफ दर्ज नहीं कर पाते हैं और ना वो करते हैं, क्योंकि उनकी नॉलेज में आ जाता है कि हाँ भाई इन दोनों की शादी हो गई है। तो ये हम आपकी प्रोटेक्शन के लिए ही बता रहे हैं, आपके भले के लिए बता रहे हैं कि आप जब भी निकलने का दिन चूज करेंगे तो आपने कौन सा दिन चूज करना है निकलने के लिए दोस्तों। और एक ही दिन में आपकी कोर्ट मैरिज हो जाएगी, दो से तीन घंटे के अंदर आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा और आप दोनों कानूनी तौर पे पति पत्नी बन जाएंगे और आपके पास पूरा अधिकार होता है साथ रहने का और आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती उसके बाद। लेकिन दोस्तों, अगर आप दो दिन तक बिना सर्टिफिकेट के रहेंगे और आपके पास कोई डॉक्यूमेंट ऐसा नहीं है जो आप थानों में प्रोड्यूस करा सकें, तो पुलिस वालों की भी नॉलेज में कैसे आएगा कि आप दोनों ने शादी कर ली है और वो कंप्लेंट इनिशिएट ना करे लड़की के फादर के कहने पे कि लड़की मिसिंग है। तो इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रखें कि आपने जब भी अपने घर से निकलना है कोर्ट मैरिज करने के लिए तो वो दिन वर्किंग होना चाहिए दोस्तों। Thank you. ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे मेरे नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मैं आपको और अच्छे से गाइड कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।